नमस्कार जन्द सरोकार मंच टोंख के साहित्तिक प्रसारण में आज हम ललिता कस्यप जी का साक्षाकार प्रसारित कर रहे हैं और ललिता कस्यप जी का नाम हिंदी लेखन में नारी लेखन में एक तो परचित नाम है और ये इमाचल प्रदेश के विरास्पूड की लेखिका हैं और करविता लेखन के अलावा इन्होंने निवन्द लेखन और प्रंस्मरन लेखन इन सब साहित्तिक विद्हाओं में भी लेखन किया है और इनके साहित्ति में जीवन की जो नैसरगिक अनभूतियां हो सकती हैं जो सहट समवेदनाय हो सकती हैं तमाज को लेकर परिवेश को लेकर मनस्य के जीवन को लेकर वो सब बहुत ही सहटता से सुन्दरता से अस्पंदित हुआ है और रत्नात्मक प्रतिभा की धनी ललिता कर्ष्यप जी आज हमारे साथ मौजुद हैं और हम इनका स्टूडियो में सादर अभिवादन करते हैं ललिता कर्ष्यप जी आपका अभिवादन है स्वागत है हमारे स्टूडियो में नमस्कार राजीव जी और आपके स्टूडियो के सभी पदादीकारियों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार मैं ललिता कश्यप जिलाबिलासपूर हीमाचिल पर्देश से हूँ तो मैं हिर्दे तल से आप सभी का अभार व्यक्त करती हूँ कि आपने मुझे इस योग्या समझा और अपने पटल पर अपनी जो कार्यक्रम में मुझे हिस्सा दिया और भाग लेने का मौका दिया इसके लिए पहुट-पहुट हिर्दे तल से धन्यवादी हूँ जलिता जी आज सरद रितु जो है वो समाप्थ हो रही है और कार्थिक का महिना जो है वो आचुका है और ऐसे समय में जब सरवत्र एक खुसी एक आनुंद ब्याप्त है पुरे परिवेश में पुरी प्रकृति में तो मैं आपसे गुजारिस करूंगा कि आप अपनी कोई स सुन्दर सी कविता हम लोगों को सुनाए और फिर प्रेस बातें जो हैं आपके लेखन से समंधित जो बातें हैं वो सब हम लोग फिर बात में करेंगे लेकिन सबसे पहले कारिक्रम के सुरू में आप अपनी कोई सुन्दर सी कविता हम लोगों को सुनाए जी मैं आपको केवल अपने विलासपूर का वरणन किया है, आशा करती हूँ आप सभी को पसंद आएगी जनूब देव भूमी है हिमाचल हमारा, सबसे अनोखा, सबसे प्यारा, बारा जिलों के समूने घेरा, हमको है ये जान से प्यारा उंचे पर्वतों की धवल चोटियां, जरने नदियों नालों की गोदियां, चीड देवदार कॉयल के बन विशाल, बादल चूमते इसका उजवल भाल छे रितों की मौज है इसमें, आती नित, नई बहार है इसमें, ग्रिसम, बरसा, शरद, शिशर, हिमन्त, बसंत, लेकर अपने रंग-ढंग आती इसमें हर रितों के फलफूल यहां है, सेव, नाशपती, पलम, आडु, खुमानी, बादाम, अखरोट, अमरूद, पपीता, आम, लीची, केले, अंगुर, जपानी चंपा मोती मोगरा, चंपा मोती मोगरा डेलिया गेंदा गुलाव, रातरानी कुज्जा गुल्दोदी मदोले बेहिसाव, बसूटी काथी बुरास कचनार, रसुनना धावी सुरजमुखी चंदरमुखी की भरमार पांच नदियां इसका तन धोती हैं, सतलुज ब्यास यमना रावी चिनाब, दोमट माटी ये धोती हैं, खान पान क्रिशी बैभव से पूरे होते ख्वाब हरा भरा ही माचल हमारा, हरा भरा ही माचल हमारा रंग विरंगी है परिधान, कहीं चोला जैकट, शाल टोपी कहीन धाटू, पट्टू, कहीं चोला डोरा, कहीं दुपट्टा कमीज सल्वार स्वरग जैसा जीना है, बड़ा स्वाद खान पान, सिड्डू, बटूरू, एंक्डू, बाड़ी, पतेडू, खैरू, खिचडी, भल्ले भात, सरसो साग, दूद दही, लसी, लुगडी, छांग, शर्वत और शराव। सोणा बांका हीमाचल हमारा, सोणा बांका हीमाचल हमारा, छेल छवीली नार, उंची उंची धाराएं, उंचे लंबे गबरू जवान, साप सुत्रे शहरगाओं, सडकों का है जाल, साप सुत्रे शहरगाओं, सडकों का है जाल, घूमने, फिरने, ढोने, खातिर, बायू यान, प्रक बसे, बाईके, जीपेकार, ये है हमारे हीमाचल की शान, धन्यवाद। बहुत सुंदर जलिता जी, आपने हिमाचल प्रदेश, जो आपकी मात्री भूमी है, आपका प्रदेश है, तो यहां की जो प्रकृति है, उसके बारे में एक बहुती सुंदर कविता हम लोगों को आपने सुनाई है, और हिमाचल का जो प्रकृति है, जो सौंदर है, जो द सब सारी बातों को अपने अपनी कविता में इस तरह से मदवर्का से समेटा है उसको प्रसुत किया है उसके लिए बहुत-बहुत बढ़ाई आपको और भारत से एक बहुत विशाल देश है और यहां के जितने ही प्रांथ है उनकी अपनी संस्कृति है उनका अपना उनकी प्रव मिनाख भारत के नक्सेब पर यह प्रवर्यक है और लगता जी ने अपनी इसकाम के संदर्था को अपना विशह बनाया है तो भारत बूमी की संदर्था है वह हमारी बूमी के बार में ही यह करता है और लदता जी आप अपनी और भी दूसरी कर दाय सुनाए तकि कर स्वादन का जो यह मौका है वो निरंतर और आगे बढ़े आपकी यह करविता बहुत ही पसंद आई है उम्मिद करता हूँ जिदी आप समझ सको तो मैं अपनी जिला विलासपुर की भाषा हमारी भाषा बोली जो है कहलूरी बोली है मुझे लगता है कि आप आसानी से समझ ज लिए हैं तो उनमें जो कगडाएं लिखी जा रही है तो आप उसका जो आस्वाद है उसका तो अंदर है लोग समाजता उसकी अपनी वार्णी में बहुत खुशी होगी हम लोगों को जी जी मैं अपने जिला बिलासपुर की क्योंकि हमारे हीमाचल में बारा जिले हैं बारा जिलों की अलग अलग बोली है एक बोली नहीं है बारा जिलों में अपनी अलग बोली है तो हमारे जो बिलासपुर है ये अती प्राचीन जो है बहुत प्राचीन मतलब महाभारत काल से भी पहले का इसका जो बिब्रण मिलता है तो ए जो हमारी कहलूरी पोली है यह बहुत सारे ग्रंतों में भी इसका कहीं-कहीं छिट-पुट देखने को मिलता है तो उसी भाशा में मैं आपको अपनी रचना सुनाओँगी यह हमारे पुराना जो समाज था पुराना जो हमारा रहन सहन खान पान था, उस समय कि मैंने यह रचना लिखी है, मारे साग सलूने, साग सलूने का मतलब हमारी साग सब्जियां, जहां आपको पसंद नाएम हो दे, आप मुझे से पूछ सकते हैं कि इसका क्या मतलब है, बिल्कुल, बिल्कुल, जी, प्रस्त है, बधिय थे जी महरे साग सलूने, बधिया मतलब अच्छे, बधिया थे जी महरे साग सलूने, ना फिकर, ना फाका, ना सोच विचार, रजी ने खा दिया होर मार डकार, सार स्रोठरें दे थे मारे याने सियाने, बहुत कुछ, बहुत कुछ, आज घर घर पकदा मटर पनीर, आज घ घर घर पकदा मटर पनीर किती मिक्स बैज किती मूरी सीर मूरी सीर का मतलब ये बकरे के खरोड़े और सीर को खाते हैं इसके लिए मैंने कहा है किती मिक्स बैज किती मूरी सीर कोई खांदा दुद मक्खन कोई खांदा खीर सारी उमर बमारिय के रिया कदू ने गई पीड बह चुड़दे की उए पकदे परॉंठे सब्जी नी बनी बिना तुड़के, खाए और छली कोदे बाजरे लुखे तुसे केड़े मुलखे। चुड़दे की उए पकदे परॉंठे सब्जी नी बनी बिना तुड़के, खाए और छली कोदे बाजरे लुखे तुसे केड़े मुलखे। किल्लो सीरा चकाई दो तप जिदे त्रिकड, त्रिकड का मतलब कमर, अगर दस किल्लो को बजन चकाई देते हैं तो कमर तूठना शुरू हो जाती है, वो ताकत नहीं है शरीर में। जिदे दस किल्लो सीरा चकाई दो तप जिदे त्रिकड, पीने जो शराबा, चाय, जूस, कॉफी पहले दस पंदरा होने हुआए थे, उन एक कीते बाद माफी। यहां मेरा आशे ये था कि अच्छा खानपान होने के बाब जूद भी एक बच्चे के बाद माफी मांगना शुरू करते हैं, पहले हर घर में एक माप के दस पंदरा पंदरा बच्चे होती थे। बहुत पंदरा बिना तुडकी दाल दाग लेरी पुरू इसे मड़ारे पपु। क्यू अशक्रा खेरू सागपतेडू नौनीरी मांगी। किती गई छलीयरी रोटी। चाईरे घडेरी जापी। छुच्छरा सागपती नेरी जटनी होर प्या जरगतू। यह हमारे मैं इसका वरणन करना चाहूंगी। कि यहां पर मैंने यह जो पंक्तियां लिखी हैं यह हमारे जो बहुत प्राना समय होता था तो जो लोग थे वो सिंपल रोटी खा लेते थे जैसे हमारे एक अंजीर करके होते हैं अंजीर होते हैं वो उसकी कच्छे अंजीरों कि सब्जि बनाई जाती थी और जो सेमल के फूलों के बाद कि उपर लगता है फल ज्यासा उसकी भी सब्जी बनती थी तो सेमल के पप्पू दागले बोलते हैं हमारे उंजीर को घी शक्तर और रही को तड़का लगाने उसको हम यहां कि अपने स्थनी भाषा में खैरू ब साग होता है हमारे यह जो पानी में उगता है पदीने की चटनी और प्याजार गठ्टू मतलब यह जो हमारे पुराने सागसलों नहीं यहनके सागसबजियां होती थी मतलब ऐसी ही रोटी खा करके फलों से भी पके फलों से भी रोटी खा लेते थे लोग और कभी धूप में बैठते थे कभी चाया में बैठ करके सभी लोग बुजरुग लोग या पुरुष लोग अपने बीड़ी और हुका पीते थे और मौज मनाते थे और एक एक पुरुष क्वेंटल क्वेंटल बोज उठा लेता था और कभी भी नहीं ठकते थे तो ये मेरी रचना थी और ऐसी हमारे पुराने साग सबजी थी और ऐसी खाकर के लोग इतने ताकत वरते लेकिन आज हम अच्छा खाते हैं काम भी कम करते हैं लेकिन दस किलो भी बजन उठाने में आज ही प्रब्लम होती है सभी को तो इसी पर मेरी अपनी ये पुरानी होई और मनुष्टका जीवन इन सब सारे प्रिसंद्गों को इतनी सुदर्ता से इन्होंने भावों में पिरोया है और बहुत ही एक सुदर करता अकमी बोली में हमाचल की अपने गिलासपुर जिले की जो इनकी बोली है उसमें इन्होंने सुन्माया है और फिटकुल- हम लोग आपसे यह जानना चाहेंगे, यह ज्यासा है हम लोगों के मन में कि आपकी जो पढ़ाई लिखाई है, जो घर है, बच्पन है, तो साहित की ओर कैसे जुकाव कायम हुआ, और तौरा सा अपने बारे में भी आप बताएं, लाज्टर की कवेत्री तो आप हैं ही, इस र को समझने कुछ चाहुलियत हो, जी मेरा जनम जिला कुलू में हुआ, घुंतर जो बहुत ही प्रसीद स्थाने जहां पर एरपोर्ट है, वही से मेरी प्रसीद स्थाने अस्थान है, यह हिमाचल का और देश का, जी बहुत सुन्दर, और बहुत ही मुझे जहां तक है कि कुल मनाली सीटी है सिट्डी है बड़ी लेकिन दिस्टिक कुलू ही है, मनाली जो है वो दिस्टिकुल्लु में पड़ते हैं, वहां मेरा जनम हुआ है और वही मैंने एट फोर्ट तक पढढ़ाई की, कुछ व्यक्तिकर्त मेरे माँ बापके साथ, मेरे माँ बिमार रहते थे जो लेकिन कुछ बहुत ही समस्यां के और विक्तिकत के चलते ही मेरी शादी जो जिला विलास्कूर में छोटी उमर में हो गई तो बच्चे भी हो गए और उसके बाद मैं ना खुद को पढ़ी लिखी समझती थी तो मुझे पढ़ने का शॉक था तो मेरे बड़े बेटे ने पांचवी की पेपर दिये तो मैंने मैट्रिक किया फिर मेरा विटा फास्ट यड़ में हुआ तो हम मा वेटे दोनों ने जा नहीं जब मेरे बड़ो में हो तो मैंने भी प्लस टू की और जब मेरा बेटा फाइनल में घर के यानि कि मैं ग्रामीन परिवेश में हूँ तो अत्य धिक काम था जमीन जायदात भी बहुत थी माल पशु भी थे तो बच्चे भी थे हम हमारे तो फिरो वो देखने में पढ़ाई करने में दिक्कत बहुत दिक्कत आती थी तो उसके ब मेरे बेटे ने जब फाइनल किया भी ये बड़े बेटे ने तो मैंने भी प्रभाकर की तो हम कॉलेज में महां बेटे दोनों ही पेपर देने जाते थे तो प्रभाकर किया मैंने प्रभाकर करने के बाद में जिला भाशा भीभाग से जुड़ी तो भाशा वहम संस्कृती भिवाग से जूड़ी तो लिखने का शौक था ही मुझे तो मैं 1996 से जिला भाषा भिवाग और विलासपुर लेखक संग पंजीकृत संस्था वहां जूड़ी तो बहुत कुछ सीखा मैंने अपने जिला विलासपुर लेखक संग की वहां पर बहुत अच्छे-च्छे साहित् जो थे उसमें थे बहुत पड़े लिखे उन्च तरिया पड़े लिखे लोगों के साथ मेरा संपर्क रहा उन्हीं को देख देख करके फिर मुझे लिखने का शौक उत्पन हुआ और भाषाव्यम संस्कृती भिभाग ने मुझे वह कार्या स्वांपा मेरे लेखन क्षमता को देकर जो एक PhD फोल्डर जो होते है रिसर्च का क्ाम करते हैं वो फिर मैंने काम किया मुझे एरिया रिसर्च का काम सौंपा गया की यहेह कविस्तेव में अया इसका पहले क्या नाम था कैसे यहां पर था क्या खानत ऑन था क्या गाउं था शहर् letzte तर था ऐसे करके मैंने जो शिमला है वहां पर भी है तो उसके बाद फिर लिखते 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 आज मैं नेशनल इंटरनेशनल सर पर लेखिका हूं और बाहर से भी मैं जूड़ी हूं कोई जैसे दुबई है कनाड़ा है ऐसी संस्थाओं में मुझे छंद सिखाने का काम स्वांपा गया दी जाए क्योंकि गुरु बहुत बहुत बड़ी उचेस्तरियोपादी है जिसके काविल मैं भी नहीं हूं जितना सा मुझे आता है उतना मैं सीखाती रहती हूं और उन्हीं लॉकडाउन के दुरान जब आना जाना बंद हुआ तो पूरे भारत की अनेक संस्थाओं से में जूड़ी साही तिक संस्थाओं से में जूड़ी जहां से मुझे लगभग सौड़ेट्सों से उपर उस सरीय समान पत्र प्रापत होंगे बहुत सारी प्रतियोगिता में मुझे प्रत्थम स्थान मिलता रहा तो जैसे मुंबई से हैं फिल्मी बॉलीवुड में गजलकार हैं अभिलाज जी उन्नों की और गवालियर से हैं प्रोफेसर मीना श्रिवास्तिप जी उनकी एक संस्था थी तो उस संस्था में संडे वाले आप जो आपने बताया कि आपके पीता आजादिन फाउच इनके स्यानामी थे तो तंटा स्यानी वेक्टी हैं और कुल्लू की रहने वाली हैं अब तो कुल्लू से जुड़ी ही जो समत्तियां है आठ साल की उम्र में उस समय का जो समाज था उस समय जो लिवाज प्रिवाज की पढ़ाई दिखाई में भी आपने अपने स्वाध्याय से अपने संस्थारों से अध्यूंची इलता से आपने साहित्य का ज्यान अवित किया और साहित लेषन की और भी आप परवित हुई और बहुत खुशी हुई हम लोगों को यह जान करके कि आपको राष्टि-अंत आप जानकारी दे रही हैं, बता रही हैं, तो यह सब प्रसंग बहुत सुखर है आपके बारे में जानकर, और कुलू के बारे में, मनाली के बारे में भी हम लोग जानना चाहेंगे कि यह जो अंचल है, तो क्या यह सिर्फ एक परड़क अखल है या फिर एक सांश्कर्शिक अ यह देव भूमी है अने को अने को देवता यहां पर बास करते हैं जिनकी जो शक्तियां वो हमें बिल्कुल प्रतीत होती है साक्षत परतीत होती है कि हां हमारे देवि डेवता साक्षत है दर्शन होते होंगे किसी को लेकिन यह मानना बेहद जरूरी है कि यहां की शक्तियां जो है वो सच में हमारा साथ देती है तो इन देवताओं में कोई द्यत्या रूप में हैं, कोई नाग रूप में हैं, कोई किनर रूप में हैं, कोई देवी रूप में, कोई रिशी रूप में हैं, ये बहुत सारी जो ऐसी ही बहुत बड़ी देभूमी हैं, इसका सीधा जो साक्षात आपको मिलेगा, दुशहरा म मिलेगा आपको वैसे तो हमारे स्थानिय मेले जितने भी होते हैं कहीं भी प्रतेक जीले के कहीं भी स्थानिय मेले होते हैं तो वहां के देवी देपता एक डोली और डोली के रूप में वहां आते हैं और वहां मेले में विराजमान होते हैं तो जब कभी भी आप दुशारा यूट्यूपर देखो आप जब कभी भी देखिए आप किसी भी माध्यम से देखिए आपको हजारों देवी देवता आपको नजर आएंगे लेकिन कुल्लू के जो राजा कौन थे मैं सुरी भूल रही हूं अभी अंतिम राजा कौन थे तो पहले वहां को कोई राजा नहीं था तो ऐसे ही जो चलता था बाहरी लोग आकर कर आकर मन करते थे और वहीं के अपने अधुन हो के रहते थे तो अरूंबा जो माता हडिमबा है भीम पतनी वह मनाली ही है उसका जनम स्थान रहन स्थां जो भी है वो मनाली में ही पूरा ही माचल एक एक जिला में पांड़ू के कोई ना कोई जो है आपको वहां पर दृष्टी कोचर होता रहेगा और रामाइंद के शाक्षात आज तक नहीं मिले साक्षे यहां पर नहीं मिले लेकिन रामाइंद उसे जुराख वाजो टेवहर है नहीं मनाया जाता है यह कहा मैं आपको धिरे-धिरे सुना रहे हूं कि मनाली का वो हंधेमबा जी का है और हडेमबा को कुल्यू की दाभी मानते हैं पूरे कुल्यू की हडिमबा नहीं वहां का राजा को स्थापित किया था किसी ग्रीव इनसान को दर्शन देखे कि उसकी परिक्षा ली थे उन्होंने किसी तरीके से जब उनमें अच्छी प्रवरिती पाई गए उसे कुल्लू का राजा बनाए उसके बाद जो पंशल जागे से आगे राजा बन उनात जी को उनकी सबसे पहले उनकी डोली आती उसके बाद हडिमबा जी कहती है उसके बाद सभी देवी देवताओं की भूमी है और यहां पर बहुत आस्था पान लोकसल है जो आपने देवी देवताओं में बहुत आस्था रखते हैं और सबों की भूमी है ये आज भारे में यह बिल्कुल यह भाट चाही है और मैं जो नहीं दिखाई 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 दे रहा हैं यहां के समाज इनके हएं इप हम लोगो को बता हैं क्योंकि आप्ये अपने जिए जिए उन के बारे में यह बताया कि वह समय था जब हम पड़ाई लिखाई ठीक्सилась क हो गया था तो अब यह समाज जो है हिमाचल का समाज यह किस तरह के बदलावों को दिखा रहा है तब तरह रहा है अपनी चेछना में जी बिल्कुल हमारे यहां हिमाचल का खान पान और पहनावा जो था भीन-भीन था सभी जिले का अलग ही था अब लाहल स्पीक्ट की जो हमारी भेश पूशाती वो छूट रही है खान पान चूट रहे हैं आधुनिक्ता के मोड पर जो आये है तो यह जैसे दो दर्शन में देखते हैं फिल्मों में देखते हैं और स्थानिया लड़कियां जो है लड़के भी अब डश हु 안तों जो लेकिन पर्मप्रागत पर करें लोगों की तो नई स्विथी के लोग लोग उसके अलग हो रहे हैं और वो बारा जीलों के अलग अलग वो था भेश बुशा थी सभी जिलों के लग भेश बुशा से पहचाने जाते ती ये किस जिले का है तो सिर्फ वेसा में बदलाव दिखाई दे रहा है या और भी तरह कि कुछ बदलाव दिखाई दे रहा है जेसे हमारे संस्कृती ही हमारे रीची जिवास अब विवाज़ शादियों में मंगल की इतकाय जाते थे कहीं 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 देखने को मिलता है कि मंगल गीत काई जाते हैं तो वह मंगल गीत काई जाते हैं भेश बुशा का तो आप नामी छोड़ो भेश बुशा तो बिल्कुली उठ गई और यह एक है कि जहां पर लड़कियों को पहले कम पड़ा है जाता था यह ना के बराबर होता था आज लड़कियों को लड़कों के बराबर रखा गया लड़किया बहुत जो है उच स्तर की शिक्षा प्रापत कर रही है बहुत उंचे-उंचे और्दों पर काम कर रही है यह हुआ है अभी देखिए आपने सुना होगा कि सागर के यात्रा के माध्यम से छे-सात लड़कियों ने पूरी प्रित्वी का भ्रमन किया जी हां किया उसमें एक लड़की हमारे कुल्लों की थी अच्छा अच्छा हां जी उसमें जो कैप्टन का जो ने तृत्वा किया उसने इन लड़कियों का वहमारे कुल्लों की थी में नाम भूल रही हूं उसकी कौन है वह पर वह कुल्लों की थी हमारे बिल्कुली जहां मेरे जनम हुआज के प्रोस वाले कसवे की थी तो बहुत एक बढ़ा बदलाव हिमाचल के समाज में दिखाई दे रहा है और वहां पर ल अलिटा जी ने इसके बारे में हमें बताया है कि एक बहुत अच्छी चीज जो हिमाचल प्रदेश में दिखाई दे रही है वह है सिख्छा और जर्खियों को समान वहां तो दिया जा रहा है शिक्छा प्राप्ति के समान अवसर तकार के दोरा समाज के दोरा परिवार के दोर दिखा रहा है तो यह बहुत अच्छी बात आपने बताई है और हिमाचल प्रदेश के बारे में और भी बहुत सारी बात आपने हम लोगों को कही है लेकिन इस इंट्रव्यू में आपका आगमन एक कवेत्री के रूप में हुआ है और अधी तक हम लोगोंने तिर्प दो कर है हमें आप सुनाएं अभी दीपा वली वाले दिन जो था जैसे सभी को पता है कि भगवान रामचंदर जी लंका से विजय प्रापत करके अयोध्य लोटे थे तो लोगोंने उनकी आने की खुशी में घी के दीपक जलाए थे तो वैसा ही बैठे-बैठे मन में विचार आय इसे बार खुशी मना रहे थे पूरी फैमिली हम फैमिली में 18 सदस्या हैं छोटे बड़े बच्चों के साथ हम बड़ों के साथ है 18 के 18 सदस्या हम इकठे हुए थे और बच्चे मना रहे थे तो अभी हमारी हिमाचल में थोड़ा सरदी का मौसम हो गया तो मुझे ठंड छीशे शेल सुताच्छंड या कनक मंज्री चंड कहते हैं सदस्या वह थो इसका मैं मापनी आपको बता दूँ कि इसके चार लगु होते हैं चार लगु गुरू लगु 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 अश्या में आप से बात करेंगे पहले आप कवितास में और करता के बार में आपने जो बताया है तो फिर कविता गौन पर जाती है दूसरी बाते हैं महत्रफुन बन जाती है तो यहां पर हम लोग कविता शुन में चाह रहे हैं और इस बाते हम लोग इसके बात करेंगे जी दिपा बली पर मैंने लिखा है शेल सुता चंद जीसे कनक मंजरी चंद भी कहते हैं प्रस्तुत है आप समझीएगा अगन समान दिखे मुख मंडल रावन क्या कुछ पावत है जप जप नाम सियार घुनंदन कोशल धीश मनावत है अतुलित दाओ धरे दसकंधर एक नहीं बन पावत है निशिचर भूप भयोति मूरक पावक हाथ जलावत है बिटप अशोक पड़ी जब मात सिया सुधलेवन जावत है तुम दसकंधर मार सिया जब पुष्प बिमानन लावत है जगमग रूप धरे धरती तम घोर हटे रगुनागर के पट धित तेल जले बन दीपक भाव विभोर उजागर के घर घर ताल बजे चिमटा अरुढोलक जाँज बजावत है शुबशुब मंगल गावत गीत मनोहर रीत निभावत है अबदपुरी मन भावन होकर आतुर होवत दर्शन के नयनन नीर भरे सुख के जल पाउँ पकारन हर्शन से धर पकवान दधी घर पकवान दधी घृत पैसियावर राम बिलोकत है सुमन सिहासन राम बिठावत चवर जोलत जावत है रगवर राम सिया सुख दायक पाप मिटावत जावत है धर मुख नाम सदाभव भंजन नाम अतीमन भावन है नाम अतीमन भावन है देलता जी आपने जो शकटा आपने जो सुनाई है राम के अध्या आग्मन का प्रशंग इसमें जिस तरह सित आपने का वर्णं किया है हो एक अद्वत वर्णंग है और चंड शारीया सोभधाय आफ और आप ती चुछ को सनकरके अपर्ट मicular sub परिद्थत्या सही हो आप प्षांद की आचाराहा है अब चंड की आप अज्यात्याक हैं और शार lakano मैं सुना हूँ मैं छंद बद नहीं एब यह वारने की चंद है और वारणी कभी नहीं है ये है अलंकारी तचंद अलंकार जो अनुप्रास अलंकार में रचित मेरी रचना है जिसमें वर्णों की आगरती होती है जी वरण की बार वार अब मैंने सव शवद को चुना है अनुप्रास अलंकार में लिखी जई करता है जो है वह भावों में भर देती हैं और वह नाद जो है वह भावों को बहुत सघन रूप प्रदान करता है जी सव वरण की पुनरावरिती है और ये चितर आया था सुभा सुभा सूरज उदै हो रहा है मन मोहित जो बाता वरण है चारो तरफ खुशहाल है हलकी हलकी ओसकी बुंदे छिटकी है तलाब है तलाब में कमल खिले हैं और पंच्छी जो है कलरव कर रहे हैं उड़ रहे है तो उस चित्तर को देके मन में एक उपासना उपजी मेरे मन में ये चंद लिखने की, तो अनुपरास चंद में लिखा है, प्रसुत है, सरसिज सरोज सुषोभित सुरभित सुन्दर सुभोर सम्मोहित सुवासित सुमन सुदूर सुधूर सुखचोर सरस सुधासम सागर सकल सलिल सरताज सकल संसार सुगंधित सुरण सुरेश सुरसाध सुर सुरीली सुतान समीर सुर्मै सरगम सुभान सुन्दर सुभा सजल समाहित सुखकारी सुमंगल सुजान कि बहुत सुंदर हो कि आपने अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया है और इसमें आपने झो संसार का जो सोंदर है इसको आपने इतना लदी पर सवाघें नола को हमारा मन है रहा हमारा समाझ है हमारा जीवन है यह दर्ती है जहां पर धूप्छाई ही है फोल खिल रहे हैं भार्याली राप्त है और पुगंधित पावन जो है वो हमारी मन को आहलाद से भर रही है और आपने अनुप्रास के मार्ग्यम से इन सब्सारिक प्रसंगों को इतनी सुंदर्ता से दस्तुत किया है कि उसके लिए आपको बहु तो यात्रा संस्मरन भी लिखे हैं आपके यात्रा संस्मरन बहुत पचिद्ध हुआ है वो पढ़े गया है है हमार्चल की जो भूमी है उससे थोड़ा अलग हट करके आप उतराकंड भी गई और वहां पर आपने देवदर्शन किया कई धाम हमारे जो है वो उतराकंड में तो श्वागर्क प्राप्त है आपको शवभागर प्राप्ट हुआ यदे में यात्रा संस्मर पढ़ने लगूं तो यह बहुत लंबा है तो लुआ यात्रा संस्मरन जो है वो पढ़ने कलाबा लिखक के मुख पे उनको सुनना तो एक और बहुत अंदर बूती होगी पुरा सा हिस्सा उसका पटकर आगर आप सुना सकें या फिर बताव सकें कि वो मैं यह देखूं कहां से मैं आपको बताओं रखा तो मैंने सब अपने पास था लेकिन वीडियो का ना ना वह दुखदाई हुआ मेरे लिए अपने आत्रा सुनस्वरम सर्जों है उनमें आपने क्या-क्या लिखा है जो बातें आपको याद आ रही हूं उनके बारे में बताएं आप जी मैं निकाल रहे हूं यह बहुत लंबी है मैं थोड़ा सा जो देखिए मैं अब यह नहीं मैं बता पाऊंगी कि मैं कहां से कहां पर कैदारनात की आतरा कैसे हम पहुंचे तो उसका मैं पीच में सुनाऊंगी यह चारो तरफ धवल बरफ की चादर ओड़े परवतों से घीरा अनुपम मंदिर है हम दर्शन करके बापिस पिश्राम गरी तकाए चाय बना कर पी खाना बनाया खाया और कैदारनात के लिए चल पड़े हम बापिस उसी रास्ते उत्त काशी तक आए यह भागी रथी नदी के किनारे बसा परवतिया शहर पहुत ही सुन्दर है यहां का राष्टी मारत 134 से यात्रा करते हुए हमने एक लंबी सुरंग को पार कर मनेरी बांध उत्राखंड देखा उत्तरकाशी से हमारा रास्ता के दारनात के लिए बदल गया वहां से हम लगत 50 किलोमीटर दूर त्रिमुंडा खाल आये और रात्री बिश्राम किया उत्तरकाशी परवतों की तल हटी में भागी रथी नदी के दोनों किनारों पर 3-4 किलोमीटर तक घना शहर बसा है यहां की बेशबुशा आधुनिक फैशन वाली है केवल बज़ुर महिलाई साडी ढाटू और पूर्शों में जैकेट किश्ती टोपी देखी गई उत्तरकाशी से केदारनाथ 232 किलोमीटर दूरी पर है साड़े बारा वजे हम अगस्तस्यमुनी की तपोस खली रूदर प्रयाग पहुंचे यह शहर परवतों की तल हटी में मंदाकनी नदी क एक नरे बसा है रूदर प्रयाग से आगे तीन किलोमीटर चंदर पूरी आती है वैसे तो उत्राखंड सारे का सारा घनी परवत मालाओं से घिरा राज्य है कहीं कहीं भ्यानक सुनसान सड़क तथा बनक्षेतर है कहीं कहीं अतीप प्राकृतिक सौंदर्य भरा धलान दार स नीडी नुमा छोटे-छोटे खेतों से सजे उंचे-उंचे पहाड है। चंदरमुखी से आगे आठ किलोमीटर आगे गुपतकाशी से होते हुए हम तीन बसकर 45 मिनट पर सोन परयाग जो 5 किलोमीटर गौरी कुंड से पीछे है हमने रात का विश्राम किया गौरी कुंड म जल्दी उठकर हमने गौरी कुंड के करम चेश्मों में सनान किया। पूजा अर्चना के बाद हमने केदार नाथ की पैदल यात्रा शुरू की यह लगभग 19 किलोमीटर है। तो क्या मैं इसके आगे सुना हूँ यहां तक कर थोड़ा सा और इसका जो पैदल यात्रा जो आ बुकिंग पुरव समय से हो जाती है। जिससे हमें ये सुविधा उपलप्त नहीं हो सकी। गौरी कुंड से केदारना तक डंडी, कंडी, खचर की स्वारियों का शुल्क बहुत मेंगा है। फिर भी बहुत सारे लोग इन सेवाओं को ले रहे थे। हमने लिन्चौली तक जो गौरी कुंड से 10 किलोमीटर दूर है पैदल यात्रा की। दो-तिन दिन हमने देखा कि सुभा से दोपहर तक यहां का मौसम बिल्कुल साफ वतेज धूप रहती हैं और दोपहर बाद रोज बारिशोले बरसते हैं। हमें लिन्चौली तक पहुंचते पहुंचते धाई बज गए। सेंकडो यात्रियों से थ हम भी ओले वारिश के थपेडों में पहुत भीग गए थे। ठंड से शरीर अकड रहा था। हमने वहां फोजीयों द्वारा बनाए गए तंबूओं में सहारा लिया। हमारे फोजी भायों ने हजारों तिर्थ यात्रियों के लिए इ कुछ नौजवान हरियाना दिल्ली के तथा दो महिलाएं मुंबई से तथा एक दिल्ली से थी। ये महिलाएं अपने परिवार तथा टोली से बिछुड चुकी थी। क्योंकि अंधिरा हो चुका था। बारिश और तुफान भी तेज हो गया था। इसी कारण इन महिलाओं मुंबई की महिला जो की ठंड के कारण अकड रही थी। उसे संभालना मुश्किल हो रहा था। क्योंकि उसे तेज बुखार था और अपनों से भी छुडने का घम था। और वे डर भी रही थी। इसलिए वे जोर-जोर से रो रही थी। हमने अपने दवाईयों वाले ली फिर हम सबने भी रात के भुजल में आलू का परांठा और चाय ही ली। भगवान का शुकर था कि ऐसे दुर्गम स्थान पर भी खाने पीने का प्रवंद था। लिन्चोली में फोजियों दवारा बनाएगे तो वों के सासाथ पक्के होटल भी बने हैं। बहुत इसके बाद मेरा जो यह इसमें लिखा है जो तो तो इस चोटे के आतरा विर्कांत में आपने के रावनाथ की यातरा के बारे में सब कुस बता दिया है कि वह कितना एक दूर्गम कि यहां पर लोग अपनी आस्था को लेकर करके वहां पहुंचते हैं और बहुत सारे कष्ट तकली चेलने पड़ते हैं तो हम आधे रास्ते में पहुंचे देवाहां तो हमाले की भूमी है वह कैसी भूमी है और लड़ता जी जो हैं यहीं इसी प्रदेश की निवासी हैं यहां यहां पर्दीबादी प्रदेश जो है यह बहुत ही दूरगम अस्थल है हमारे जेस के जहां के बारे में लड़ता जी ने अपनी एक वेच्ट ने तो उसको उसमें इन्होंने उसके बारे में हमें बताया है और जल्टा जी आप अपनी कोई कंटा सुनाएं और अपने नारीबन का जो इद्वार हो सकता है अंसामिक प्रिवेश का इथार्थ जी दरूसमें हो या कोई करता जो आपकी जी मैं पदमावती चंद सुनाती हूं तो आपको महारत हासिल है और आप जी तरह से बहुती मतबता से मन के भावों को आपके रोकी है तो वह वह से विरल उन है कादेगुन है अच्छा मैं आपको अभी गीत सुनाओंगी जो मेरे द्वारा रचित है यह कहानी है गीत गीत में आप समझ जाओगे कि यह कौन सी कह एक कली उपवन में खिल गई सोलवे ही साल में रंग सुनहरे पाल में था और गुलाबी गाल में एक कली उपवन में खिल गई सोलवे ही साल में रंग सुनेहरे बाल में था और गुलाबी गाल में देखकर भवरा सलोना आ गया उस पाग में नाच ने गाने लगा वो प्रेम के सुरताल में बहक गए कदम कली के सुने के प्रेम राग में फस गई आकर उसी के जूठे प्रेम जाल में रात भर काटी भरेने रात भर काटी भरेने प्रेम के आगोश में गोर होते उड़े गया वो छोड़ उसी के हाल में लुट गई कली उसी के जूठे प्रेम पाश में बेरहम बेदर्द दे गया दर्द सो लविंसाल में दिल में दर्द आँख में आशो दिल में दर्द आँख में आशो खूक सी उठने लगी कैसा वे दर्द वक्त था जब आई उसी की चाल में रब करे ऐसा ना आए वक्त किसी के साथ में मुर जा गया चहरे का नूर रोती रही उस हाल में इक गली उपवन में खिल गई सोल में ही साल में रंग सनेहरी बालों में था और गुलाबी गाल में जी बहुती चुंदर लिटा जी आपने शिंगार को ही बहुती चुंदर तक से अपनी रिष्माव में व्यक्त किया है यह जो भाव है शिरंगार रसर आज कहा गया है काज शास्तर में शिरंगार को और आपने जो प्रतान भूती आप प्रकाट की है अपनी इस करता में वो मन को अभूत करती है और करता में जो जीवन के सब जो प्रसंद है, नारी मन के जो उद्वार है, नारी जीवन का थार्त है, उसको जिस तरह से आपने कल्पना के माध्यन से, और सुनहरे वितान पर, भावों के सुनहरे वितान पर जिस तरह से आपने उसको प्रगत किया है, वो आपकी शाप दिकला की वाली कवित्री हैं एक ऐसी कवित्री कि इसे लंकार और चंद सास्त्र सा बहुत ही सुन्दर ज्यान है तो हम लोग चाहते हैं कि आप एक और भी कव्टा सुनाएं जी मैं आपको दोहे सुनाऊंगी दोहे आपको दोहे सुनाऊंगी सावन महीने पर सावन आया नाचिता संग बरिखा बाहाँ सावन आया नाचिता संग बरिका बाहार मेधराज भी झूमता गातागीत मलहार रिभाईया गातागीत मलहार गिर गिर डोले बादली, शीतल मंद वयार गिर गिर डोले बादली, शीतल मंद वयार जूम जूम कर सावली, अविरल करते प्यार रभाईया अविरल करती प्यार बादल करते प्यार परवत परवत जूम के घुमत में घराज परवत परवत जूमके घूमता में घराज कड़ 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 के दामिनी सावन करता नाजर भईया सावन करता नाज बहुत सुन्दर, बहुत सुन्दर सपन जेठ की जेलती देख गगन की ओर सावन की बोचार से प्यास मिटे गन गोर बहुत सुन्दर, बहुत सुन्दर, बहुत सुन्दर, बहुत सुन्दर, आगे भी सुनाओ या बंद कर दो नहीं, आप से हम और भी कवगतायं सुन्दर, तो मुझे जो मिठास है, जो माजौर यता है आपके इस्वर में, वह मुझे बहुत विभूत कर रही होगी, आप कर रहा होगा आपका सवत, आप बहुत अच्छा गायन करती हैं, इसा लगता है जैसे कि आत्मा में जो आत्मा की मिछास जो है, वो बहुत अपनीक पंग्त्यों में समा गई हो, तो बहुत एक विलक्षन का व्यान भूती से तुम लोगों को गुजदने का मौका मिल रहा है और आप आगे भी सुनाएं अभी समय है कारिक्रम अभी जादी रहेगा अभी आमने डंभू नहीं होगा सभी लग्षब्ध छोटेश था म होंगे ये ठीक है सार सार उड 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 नगर नगर नव चम चम बार साथ घनन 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 काड़ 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 गरज गरज का बरस बरस कार मन हर जल धार मधूर मीलान फिर नवमाही नद सार भार भार चल कत नट खट पन गट सार सीज सार वार अधर मधूर केल उपवान सूर भीत सकुसुम कुसुम मील। सार पड़ इस dirili नट खट सार पड़ फोगार मारी मlav मादूर में पन बyangल्र मियद मेशर भार gua वा भार में बाला सुमरे कंन। कविता में भाव, भासा और विशय, संजीत, नाद, सुर्थ, तलतान, लए, छंद, यह सब सारे तत्व जो हैं, यह किस तरह से कविता में संजुजित होते हैं, और तरह से कविता एक अधृत्री कला मन का रूप ब्रहन करती है, तो इसकी बामगी जो है वो लेलिटा जी की कविताओं में वो दिखाई देती है, और हम लोगों में अभी यह दृत स्वर में, दृत चैली में, वो कविताएं, सुनी हैं, तो वो बहुत ही एक संदर करता है, और बहुत ही, हमें एक उसी होगी, अगर आप चंद के कुछ और भी प्योग जो आपने यह हैं अपने काव लेकिन में, उनको भी अगर आप प्रवट करें, बहुत थोरा समय बच रहा है, लेकिन उसमें भी आप चंद के कुछ और संदर पद्ध जो हैं, ताबे पद्ध, जी मैं आपको मुक्तक सुनाती हूं, हां मुक्तक सुनाईगे, जी मुक्तक सुनाती हूं, चलो मोहन दुलार को सभी गोदी बिठाएंगे, चलो मोहन दुलारे को सभी गोदी बिठाएंगे, सखी प्यारे नजारे को सभी नैनों बसाएंगे, मधुर दो नैन काना के, बड़े सुन्दर कपोलों की, बलाएं ले सभी नरनार, मुसकाने निहारेंगे, भली सुरत सलोनी की, दिलों पर राज करती है, कभी बाती, कभी घाती, खृदय पर चोट करती है, भुलाएं भूलता नहीं, बुलाने पर नहीं आता, सकी मुसकान साजन की, निरंतर याद करती है, वाह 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 सकी कविता सलोनी की, सभी जाकर सुनाएंगे, सुनो सब राग गाएंगे, मधुरता ने सुनाएंगे, अगर काना नहीं माने, चुराएंगे तभी मुरली, तभी मुरली चुडाने को, मुरारी भाग आएंगे, जलिटा कर्षब जीवन की प्रिसंग है, वो हमारे मन के तमाम भावों की वेंजना को उत्रस्तुत करते हैं, और इस कर्षब में हमने जीवन ता जो आनंद है, जो उत्ता है, जो अमंग है, और नारी जीवन, नारी मन, इस जो अमराग समाया हुआ है, यह अमराग, प्रक्रटडिका अमराग, तो वो सब इनकी तरताओं में अक्षर, दिशीवस्तो कारुप, वो गर्ण करता हुआ, प्रक्रटठ होता है, और यह इनकी कविताओं की सबसे बड़ी विलक्समता है, विशेषता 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 है, प्रवस्तिक्रों पर और जो सरलता वहां के घावों में लोगों के यात्मा में द्राप दिखाई देती है तो इन सब सारे तत्वों से लेटा जी की कविताइं जो हैं अपनी भाव भासा को ग्रहन करती हैं और हमें आज इन से कविताइं सुनने का मौका मिला ये एक बहुत ही बड़ी सुख़द बात है हम सब के लिए और जलता जी आप स्टोडियो में आई आपने हमें कुछ अपनी कविताइं सुनाई और आपने बारेम बताया हमाचल प्रदेश के बारेम जानकारी भी ये बहुत हम सब के लिए उमीद करते हैं कि आगे जब तक्निकी व्यवधान नहीं होंगे तो फिर हम आपका यूजियो इंटर्वू भी करेंगे और ये आपका आज यो किया है ये बहुत ही अच्छा रगा है आपसे बातीद करके तो कारेकरम में आने के लिए आपका आपकी प्रसिय करता हूँ जन सरुकार मंच्टों की ओर से और समस्त सुलताओं की ओर से आपका बहुत बहुत धन्यवाज ये तक सची धन्यवाज